नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों यहां पे मैं आप सभी के साथ पांच Blue Chip Stocks कह सकते हैं, लार्ज कैप स्टॉक्स कह सकते हैं और इन स्टॉक्स पे आप भरोसा कर सकते हैं। ये स्टॉक्स मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूं इस 2023 वर्ष के लिए। मुझे लगता है यहां आपका डेफिनेटली 15 टू 20% के रिटर्न्स आपको ऑलमोस्ट मिलेंगे। जो सेटिस्फाई करते हैं लार्ज कैप स्टॉक से इतने रिटर्न्स वो डेफिनेटली खरीद सकते हैं, जो नहीं करते हैं वो आप कहीं और देख सकते हैं। बट मुझे लगता है एक मिनिमम रेंज जो है, मेरे को लगता है ये स्टॉक डेफिनेटली आपको इतना रिटर्न देंगे ही देंगे और अभी मार्केट की करेक्शन में और अच्छा हो गया है लेवल्स। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला स्टॉक यहाँ पे जो है वो मार्केट का लीडर दिग्गज रिलायंस इंडस्ट्रीज है। इस स्टॉक के बारे में बात करें तो देखिए अच्छी करेक्शन ऑलरेडी हो गई है और स्टॉक 2545 पे आ गया है। स्टॉक का 52 वीक हाई 2856 का है। मुझे लगता है स्टॉक डेफिनेटली इस साल 2800 रुपए दोबारा टेस्ट कर सकता है और maybe it can go around 3000 levels, but वो एक साइकोलॉजिकल लेवल हो जाएगा, उसके लिए थोड़ा वेट करते हैं। स्टॉक में खरीदारी किस हिसाब से करनी है वो समझने की कोशिश करो। 2545 पे चल रहा है, 2380 तक खरीदना है आपको तीन बार में, तो आपको पैसा आप फॉर मैं, मैं एक इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो बनाना चाहता हूं आपकी, आप कॉपी पेन ले लें तो बेटर रहेगा। फॉर एग्जांपल आप एक लाख रुपए, एक लाख रुपए आपके पास और आपने पांच स्टॉक सिलेक्ट करे जैसे मैंने यहाँ पे करे, ठीक है। एक स्टॉक में मेरा कितना पैसा आना है, 20,000, तो मैं इस 20,000 को रिलायंस में डालूंगा, उस 20,000 को मैं तीन टर्म्स में डालूंगा, यानी तीन इंस्टॉलमेंट्स में डालूंगा। तो मैं कितना कितना डालूंगा, सात सात साढ़े छह या सात जो भी बचेगा, ठीक है, सात सात छह हजार। तो पहले मुझे खरीदना है करंट मार्केट से ही 7,000 का, दूसरा मेरा इंस्टॉलमेंट जाएगा स्टॉक में 2460 पे एंड थर्ड इंस्टॉलमेंट मेरा होगा 2400 पे। इस तरीके से हम अपने पोजीशन को कैरी करेंगे और हम रोकेंगे इस स्टॉक को। हमारा टारगेट पहला होगा 2750, थर्ड, सेकंड टारगेट होगा 2850 का, जो कि इसका 52 वीक हाई भी है। नेक्स्ट स्टॉक है इन्फोसिस। यहाँ आपको दो इंस्टॉलमेंट करनी है, पहला आप चाहें तो अभी कर सकते हैं, दूसरा अगर स्टॉक के नंबर्स के बाद कोई करेक्शन आती है और 1440 का राउंड आता है तो वहां यानी कि दस दस हजार से दो बार में करना है आपको। स्टॉक का भाव 1515 पे है अभी और स्टॉक का 52 वीक हाई 1915 का है। मुझे लगता है इजीली इस साल IT stocks perform करने चाहिए और ये स्टॉक आपको 1815 का लेवल तो दिखाएगा ही दिखाएगा, ऐसा मुझे लगता है। चलिए नेक्स्ट स्टॉक की तरफ चलते हैं। ये है Divis Lab. यहाँ पे भी आपको ट्वेंटी थाउजेंड लगाने हैं और दो बार में लगाने हैं। पहली बार का आप करंटली लगाएं, दूसरी बार मुझे लगता नहीं आपको मौका देगा और गिरावट का ज़्यादा यहाँ से शार्प, बट हमें वेट करना है 3250 का। अगर आता है तो ठीक है, अदरवाइज जब लेवल ऊपर में ब्रेक होगा तो खरीदेंगे और ऊपर का लेवल कब ब्रेक होगा वो मैं आपके साथ एट द टाइम वीडियो बनाऊंगा, टेंशन फ्री रहिए, ठीक है। तो अभी यहाँ पे आप इस स्टॉक में भी पोजीशन लेके चल सकते हैं। थर्ड स्टॉक मेरी तरफ से देखिए, टाटा ग्रुप के स्टॉक्स को लेकर हमेशा से प्यार बना रहता है इन्वेस्टर्स का। अब टाटा ग्रुप के अगर मैं स्टॉक लगाऊंगा लिस्ट में तो मेरे पास इतने सारे लिस्ट हो जाएंगे और अराउंड दस बीस हजार रुपए भी चाहिए होंगे सारे स्टॉक्स खरीदूंगा तो। तो मैंने यहाँ टाटा ग्रुप के स्टॉक्स की जगह मैंने आपके लिए चुना है टाटा इन्वेस्टमेंट, यानी कि अगर आप टाटा इन्वेस्टमेंट में पैसा लगाते हो तो डायरेक्टली आपका पैसा सारे टाटा ग्रुप के स्टॉक्स में चला जाएगा। स्टॉक का करंट मार्केट प्राइस जो अराउंड अराउंड आपके लिए चल रहा है, चाहे आप टाटा केमिकल्स पे ध्यान देते हो या टाटा पावर पे ध्यान देते हो या टाटा स्टील या टाटा कंज्यूमर या टाटा एलेक्साई, टाटा कम्युनिकेशन, कोई भी स्टॉक लेना चाहते हो और आप ले नहीं पा रहे हो, सिंपल Tata Investment में पैसा लगाइए और चिल मारिए। आपको टाटा ग्रुप पे भरोसा होना चाहिए बस। 2130 पे ट्रेड कर रहा है, 2886 का हाई है, मुझे लगता है ये स्टॉक भी 2500 का कैंडिडेट है, तो यहाँ आप निवेश करके चल सकते हैं। गिरावट में और खरीदने के मौके ढूंढें, बस सिंपल, दो बार में यहाँ भी करना है। नेक्स्ट और लास्ट स्टॉक है आरती इंडस्ट्रीज, और यहाँ पे थोड़ा स्ट्रेटजी में चेंज है, सॉरी एसआरएफ है, आरती इंडस्ट्रीज नहीं है। केमिकल से पहले मैंने एक्चुअली आरती इंडस्ट्रीज लिया था, फिर मैंने इसको चेंज करके एसआरएफ कर दिया। रीजन, रीजन ये है कि आरती इंडस्ट्री का थोड़ा चार्ट अभी नेगेटिव है, हो सकता है आपको थोड़ा ज्यादा गिरावट दिखाए। एसआरएफ है, दो बार में पैसा लगाना है। एसआरएफ के पीछे का रीजन समझिए आप। देखिए 68,000 करोड़ का मार्केट कैप है, स्टॉक का जो आपका वैल्यूएशन, स्टॉक का जो अर्निंग पर शेयर है, ईपीएस जिसे कहते हैं, वो अराउंड 70 रुपीस के समथिंग है, और लास्ट ईयर जो था वो 44 के करीब था। मैं आपको एग्जैक्टली बताना चाहूँ तो अभी मार्च 2022 के हिसाब से 63.72 का है और लास्ट ईयर मार्च 2021 के हिसाब से 40 का है। उसके पहले 35 का था, तो यानी कि एक साल में 5 का अर्निंग पर शेयर बढ़ा, उसके बाद सीधे 23 का अर्निंग पर शेयर का जंप आया। तो मैं अगर इसको ऑन एन एवरेज लेके चलूँ 75 आ जाए इस साल मान लीजिए, और स्टॉक 30 के पी पे अभी ट्रेड कर रहा है, 35 के पी पे करे ट्रेड, तो अराउंड 2900 के समथिंग के टारगेट निकल के आते हैं। तो ये स्टॉक भी मुझे लगता है डेफिनेटली आपके लिए बहुत अच्छा कैंडिडेट है, और आपको पता है एसआरएफ एक लॉन्ग टर्म में मल्टी बैगर रहा है, तो करंट मार्केट से उठाएं और एक छोटा डिप रख लीजिए 2100 रुपये, वहां मिलता है तो ले लीजिए और इस स्टॉक को होल्ड करिए। तो ये मेरी तरफ से 5 स्टॉक्स थे और जो मैंने राय दी है, होप आपको समझ में आई होगी, स्ट्रेटजी समझ में आई होगी, पसंद आ सकते हैं स्टॉक्स, जहां पे ज्यादा कन्विक्शन हो वहीं निवेश करना। Thank you so much for watching this video, have a great day.